हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल मैं हूँ प्रिया आज हम दो नमबल अड्डू को पाल जी के लिए एक कैप बनाने सीखेंगे यह देखें मैचिंग कैप बनाएंगे हम देखने में बहुत ही सुन्दर है इसको बनाने काफी असान है और अगर आपने इस अब नहीं देखे हैं तो आप मेरे चैनल पर यह लिए देख सकते हैं देखे देखने में poサ अलवर इसको किसी भी कदर में बना टोको सकते हैं दोनों को ही three aus a verse अगर आप मेरे चैनल पर पहली करेंगे वीडियो चले स्टाट करते हैं कि देखे मैजिक रिंग बना लेंगे इस तरह से और फिंगर से बाहर निकाल देंगे इस दागे को और जो पीछ वाला धागा है उसको देखे रिंग में लेके आएंगे हुक से और थ्री चैनल लेनी है वन तू थ्री यह हमारा एक बनाने और फर्स्ट वाले को मिलाके बारा हो जाएंगे मारी बन लेंगे पे दागा करके लाएंगे तीन लूपे तीन में इसे दो करेंगे दो में से एक करेंगे देखे और इसी तरह से हम बना लेंगे 12 डबल ग्रोशी बना लिए हमने और इस वाले धागे को हम खीच लेंगे और हमारा प्राला डबल ग्रोश्या उसकी थर्ड चल में होग को डाल के राउंड फम जोइन कर देंगे पिचले लोप में से निकाल देंगे हमारा फर्स टोग अप्लिट हो गया है अब हमें देखे 12 के उपर दो डबल क्रोशी बढ़ाने है तो हमारे दूसरी रो में 14 डबल क्रोशी हो जाएंगे एक हम स्टार्टिंग में बढ़ा देंगे दो चैनली हमने अब हमें हर रो में हाफ डबल क्रोशे बनाना है बल लेंगे सेल जगाप मुग डालेंगे ना यह को से बनातेंगी मैं रैक है के इसके सामने गद यह में सामने यह पर जेंगे दूसरी चैन के अंदर से एक बार बनाएंगे, तीसी चैन के अंदर से भी एक बार बनाएंगे, और फॉर्ट चैन के अंदर से भी एक बार बनाएंगे, पाँचवी चैन के अंदर से भी एक बार बनाएंगे, छटी चैन के अंदर से भी एक बार बना लेंगे, और देखे जो साथ भी चैन है उसमें से हम एक बार और बनाएगे देखे पहले था हम एक बना नहीं है हमें और सेम जगह से ही एक और बना देगे एक ये लगे के चैन के अंदर से हमने दो बार बनाए देखिए इसके हमने सामने ही बढ़ा दिया अब जो हमारी ये चैने बच्ची है उसके अंदर से हमें एक एक बनाते वे रो कम्प्लीट करना है देखिए हम वर के लास्ट मा आगे लास्ट मा के दूसरी चैन में से जोइन कर देंगे अब हमें देखिए दोरों और बनानी है चोदर को प्रम चोदर ही बनाएंगे दो-चैन लेनी है और दूसरी चैन में से हमें एक बार बनाना एक हाल डब व्रसरे बनाएंगे देखे सभी चैन के अंदर से हम एक एक बनाते पर रोव कंप्लेट कर लेंगे उसके बाद हम एक रोव और बना देंगे देखे हम आई चार रोव कंप्लेट हो गई है फर्स रोव में हमने 12डब्ल क्रोसी बनाए थे 12,14 डब्ल क्रोसी बनाए थे फिर हमने 2 रोव और बनाई ही है कोई स्टीच हमने बढ़ाई नहीं है अब देखे हमें यहां पर 5 चैन लेनी है एक दो तीन चार पांच और चैन को ह अब देखे दो चैन स्किप करेंगे एक दो और जो हमाई तीसी चैने वहाँ पर हमें एक सिंगल क्रोसे से जोईन करना है यह देखी यह हमारा लो बन जाएगा फिर सह में पांच चैन लेनी है एक दो तीन चार पांच दो चैन स्किप करेंगे एक दो तीसे चैन में सिंगल क्रोसे बनाएंगे पाँचैन एक एक दो तीन चार पाँच दो चैन स्किप करेंगे एक दो थर्ड चैन में को डालके सिंगल क्रोसे बना देंगे पाँचैन एक दो तीन चार पाँच कि एक दो चैन कि पर देंगी थर्ट ठ현 में di osager कर देंगे सिंग करते जाइन आप को दें continuously की आप यह एक दो ना। जेंद बचिए हम सबी जगह के दो हमें स्वेक्प कर देंगी को यह men नाइड आज़ाय में कोई पर्फ नहीं पड़ेगा फ्रेंस जो हमारा यह पहला लूप बनाए तिक यहां से हमने चैन बनाना इस्टाट करी थी उसी चैन में होक को डाल के एक सिंगल क्रोश से बना देंगे दो लूप है दो में से एक ना देंगे क्योंकि हमने सब जगा पे स्टाइटिंग में अब दिह जोड़ना है आधि एक स्टिंगल क्रोश से बना देंगे अब जो माई तीसे चैनला है loses के एक ईयूंदर से Men must इससे बनाना है दो चैनले लेजाए और सेम जगह पर ही एक स्ट्ण dew से बनाएंगे क्यों मारे सेंट्र निकल गया है इस क्यों बेदे माधं हम दो थो सिंगल क्रोसी बणाएंगें नेmeMayais एक सिंगल क्रोसी दोच आप सब्सक्राब से बना रहें थो थो इस हमें पॉस Drag मुरति बनाया है यहाँ पर सिंगल क्रोसी बना रहे हैं अब पहली चैन को से देखिए एक क्रों से बनाइए दूसी चैन के अंदर से भी और तीसे चैन में आके प्ले एक क्रों से बनाइंगे 2 चैन लेना है यहां पर हमें सेंटर निकालना है इसका एक और यह दो देखिए सरसे बन जाए गई और ऐसी बनाते हुए हम रोग कम्प्लीट कर लेंगे करें में पर के या रहा सींगल प्रोशाखो बना देंगे अंत्री यहां बड़ जाएगा रहांने देखिए क्छा करेंगे अब दूसरी ठीस से एक बड़ेगे अब हमारे देखिए एक एक शिच यहां बढ़ जाएगा और एक स्टिछ हमारा इधर के साइड बढ़ जाएगा, पहले हमने दो बनाएते, अब हमारे यहाँ पर तीन सिंगल क्रोष से बन जाएंगे, फिर दो चैन और सेम जगा पर ही एक सिंगल क्रोष से बनादेंगे, अब इदर की साइर भी हमारे तीन सिंगल ग्रोसी बनेंगे एक दो तीन इस दूसरी बाले लूप में देखिए एक तीन अब दो चैन के स्पेस में हमें पहले एक सिंगल क्रोसी बना रहा है फिर दो चैन लेनी है और सेम जगा पर ही एक सिंगल क्रोसी बना देंगे और देखिए चैन में होग डालेंगे पहले सिंगल क्रोसी की एक सिंगल क्रोसी बनगे हमारा दो तीन दोनों साइड हमारे तीन तीन बनेंगे और बीच में हमारे दो सिंगल क्रोशी बनेंगे और दो की बीच में हमें दो चैन का ग्याप देना है और ऐसी बनाते भी हम लोग कम्प्रीट कर लेंगे के लास्ट माते से जोईन कर देंगे असकी चैन मिंदोन को डालो beeps करना है लुब बना लेंगे और जो हमारा पहला सिंगल कुरोस सके हूं, का के जाएं मैं से खावा से जोईन करेंगे सिंगल क्रोशी से ही दो लूपे दो में से एक कर देंगे यह हमारा एक सिंगल क्रोशी पाउंट होगा अब दूसरी चैन में से एक बार बनाएंगे तीसी चैन के अंदर से भी बार बना लेंगे और फोर चैन के अंदर से भी बार बनाएंगे दिखिए एक स्ट्रिच हमारे यहां बढ़ गया है और यह हमारे इधर के साट बढ़ जाएगा पहले दो थे दो के उपर तीन होगई, तीन के उपर चार होगने अब दो चैन के स्पेस में हो मैं फिर से पहले एक सिंगल कुर्ण से बनाएंगे दो चैन और सेम जगा पर ही एक सिंग ग्रोस से बना देंगे एक दो तीन इदर की साइड भी हमें चार बनाने हैं एक दो तीन चार दो चैन के स्पेस में एक सिंगल क्रोस से पहले दो चैन और सेम जगा पर ही एक सिंगल क्रोस से बना देंगे अब देखे जो हमारे पहला सिंगल क्रोस यहाँ पर एक बनाना है एक दो तीन चार देखे इसी तरह से हम सभी पैटल को कंप्लेट कर लेंगे बनाके देखे लास्ट माके से जोइन कर देंगे जो हमारे पहला सिंगल क्रोस है उसके चैन में को डाल के पीछाले लूप में से निकाल देंगे और एक चैन लेके धागा कट करना है देखे फ्रेंट्स हमारी कैब बन का तयार हो गई और देखने में बहुत ही संदर लग रही है आप 34 में एक रो और बना सकते हैं यहाँ पर यलो कलर के धागे से जैसे कि हमने लास्ट में यहाँ बनाएं यह मैंने बनाऊंगी देखे काफी बड़ी हो जाएंगे फिर हमारी यह कैप की छोड़ाई क्योंकि छोटे छोटे लड़ी को पाल जी के लिए दो नमबर देखे और इनको हम जोइन भी नहीं करेंगे इनको हम देखे इस तरह से सेट कर लेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अची लगी है तो मेरी वीडियो को देखे फ्रेंट्स हमारी कैप तयार होगी है और देखने में बहुत ही सुन्दर लग रही है और अगर आप चाओ तो फ्रेंट्स देखे इसमें एक रो और बना सकते हैं यह लोकलर के धागे से जैसे कि हमने यहां पर लास्ट में बनाया है अगर हम बनाएंगे तो देखिए क्याप की चोड़ाई थोड़ी जादा हो जाएगी क्योंकि छोटे लड्डू अपाल जी के लिए है तो इसलिए हमने नई बनाईए इसमें हमने तीन रो बनाईए एक तो तीन और देखने में बहुत ही सु वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक से करना मत बूलेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू फॉर वाचिंग